नाबालिक को घर में अकेली पाकर छेरचाड करने वाले छे यूकों को पुरानी भीलाई पुलिस में गिरफतार कर लिया है पंचिशील नगर्च रोदा में जब 17 वर्षी नाबालिक अपने घर पर अकेली थी उसी समय उसके घर के सामने अनिश कुमार मजुमदार के घर पर करीब 25 दिनों से रह रहा बैंगलोर निवासी एस वेंकट देजा म.स शेखर उर्फ सन्नी सरदार, सुशिल शर्मा उर्फ चिंटू, वगवतम सोना नामक युवग जो अड्डे बाजी कर नशा खोरी कर रहे थे इस दवरान ऐस वेंकट नाबालिक के घर में घुसकर चिरजाल करने लगा नाबालिक द्वारा चिखने पर आरूपी ने उसके गले पर ब्लेड से बार कर घायल कर दिया जी कल साम को करीबन साड़े पांच बुजे टेलिफ़नी जानकरी मिली कि चरोदर निवास सी एक बच्ची है जो की नाबालिक है और उसके घर के सामने एक व्यक्ति निवास करता है उसके घर में कुछ लोग आके बैठे हुए थे और उनमें से एक जाके उस बच्ची के साथ छेड़ चाड़ करने का प्रयास किया और साथ ही वहाँ पे और जो उपस्थित लोग थे वो भी उनकर सहयोग किये जो तत परता से सभी लोगों को उठ पकड़ के लाया गया थाने में आपरात पंजिबत किया गया है धारा 344, 354 और पासको की धारा आठ के तहट आपरात पंजिबत किया गया है वह धानी कारवाई की जा रही है सभी को जोडिसल रिमान पे बेचा जाएगा